नमस्कार, मैं हूं सुरभि सिंह और स्वागत है आपका हमारे channel next9life पर। जी हां, बिग बॉस 14 का सीजन काफी मजेदार रहा। जी हां, अब ये सीजन खत्म हो चुका है और हमें बिग बॉस 14 की विनर मिल चुकी है जिनका नाम है rubina dilaik। Rubina dilaik को काफ़ी लोग शक्ति के नाम से भी जानते हैं क्योंकि शक्ति एक सीरियल आता था जिसमें उन्होंने मुख्य भूमिका निभाई थी और इस सीरियल की वजह से रुबीना को काफ़ी शोहरत मिली, काफ़ी नाम मिला। फिर रुबीना पहुंची बिग बॉस 14 के घर अपने पति अभिनव शुक्ला के साथ। उनकी जर्नी काफ़ी अच्छी रही है, कहीं दोस्ती हुई, कहीं दुश्मनी हुई, कई बार वो पॉइंट आउट की गई, लेकिन वो टूटी नहीं। आज हम आपको उनकी जर्नी बताएंगे। जी हाँ, आपको बता दें कि rubina dilaik अपने पति अभिनव शुक्ला के साथ बिग बॉस के घर पर पहुंची थी। शुरुआत में उनकी जर्नी काफ़ी अच्छी थी, लोग एक साथ उन्हें देखना काफ़ी पसंद करते थे। लेकिन बाद में उन्होंने बताया कि जब वो बिग बॉस के घर में आई तब उन्होंने बताया कि वो इस शो में आने से पहले ये कपल तलाक लेना चाहता था, लेकिन आपको बता दें कि इस कपल ने तलाक नहीं लिया। इस शो में इनकी बॉन्डिंग काफ़ी अच्छी हुई और अब ये दोनों साथ में हैं और दोनों ने डिसाइड भी किया है कि अब दोनों तलाक नहीं लेंगे। कई बार इन दोनों को ये सुनने के लिए भी मिला कि ये दोनों साथ में आए हैं, साथ में पब्लिक स्टंट कर रहे हैं, मतलब तलाक की बातें बोलकर लोगों को गुमराह कर रहे हैं, लेकिन रुबीना कहीं भी नहीं टूटी, अभिनव कहीं भी नहीं टूटे, दोनों ने एक दूसरे का हमेशा साथ दिया। वहीं आपको बता दें कि जैस्मीन के साथ rubina dilaik की दोस्ती काफ़ी अच्छी रही शुरुआत से, लेकिन जब एक टास्क में दोनों की लड़ाई हुई तो वो काफ़ी ज़ोरदार हुई। जी हाँ, अली के आने के बाद भी जैस्मीन का बिहेवियर काफ़ी चेंज हो गया रुबीना के लिए, जिसके बाद इन दोनों की दोस्ती में टकरार आ गई और अब तक दोनों एक दूसरे से बात नहीं करते हैं। वहीं rahul vaidya से भी उनकी दुश्मनी सामने आई। आपको बता दें शुरुआत से ही ना राहुल को कभी रुबीना पसंद आई थी, ना रुबीना को कभी राहुल पसंद आए थे। दोनों एक दूसरे को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे, लेकिन शो के आखिर में दोनों की दोस्ती भी करवाई गई। लेकिन दुश्मनी तो दुश्मनी है, जो एक बार एक इंसान को के लिए लोग सोच लेते हैं उसको बदला नहीं जा सकता। तो rahul vaidya और रुबीना के बीच में कभी भी दोस्ती नहीं हुई, दुश्मनी हमेशा बरकरार रही। आपको बता दें कि विजेता बनी है rubina dilaik और काफी बार वो पॉइंट आउट भी की गई हैं। सलमान खान ने उन्हें कई बार पॉइंट आउट किया है, कई बार उन्हें डांट सुनने को मिली है, अपनी जिंदगी में कई बार वो टूटी भी हैं इस शो में, लेकिन कभी भी वो बिखरी नहीं, लोगों के सामने वो टूटी नहीं, वो जमकर खड़ी रही, डटकर खड़ी रही और बिग बॉस 14 का उन्होंने खिताब जीता। ये जर्नी उनकी काफ़ी खूबसूरत रही है, काफ़ी अच्छी रही है और rubina dilaik को लोग काफ़ी पसंद भी करते हैं। आपका उनकी जर्नी को लेकर क्या कहना है, हमें आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। जुड़े रहिए हमारे साथ, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।